ये video science class nine chapter three का पार्ट इलेवन है और अब हम लोग अपने नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर बढ़ रहे हैं और यह है मोल कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मोल कॉन्सेप्ट में कुछ बातें पहले बताई गई हैं, उसके बाद मोल कॉन्सेप्ट को पढ़ाया गया है। तो ये जो पहले हम लोग को बात पढ़ना है वह पढ़ लेते हैं। Take an example of the reaction of hydrogen and oxygen to form water. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हाइड्रोजन का रिएक्शन ऑक्सीजन से कराया गया है और वाटर बन रहा है। तो इसको हम लोग एक रिएक्शन के रूप में इस प्रकार से लिखते हैं। इसे हम लोग बोलते हैं केमिकल इक्वेशन। इधर जो चीज़ पाया जाता है उसे हम लोग बोलते हैं रिएक्टेंट और इधर जो चीज़ पाया जाता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? प्रोडक्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ हाइड्रोजन का रिएक्शन ऑक्सीजन से कराया गया है और H2O का फॉर्मेशन हो रहा है। तो इस प्रकार से हम लोग लिखते हैं हाइड्रोजन का रिएक्शन ऑक्सीजन से कराया गया है तो ये क्या बन रहा है? H2O। लेकिन आप बोलेंगे कि यहाँ पर तो सामने में टू लिखा हुआ है और इसके सामने भी टू लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल और एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल के मिलने से एक H2O का मॉलिक्यूल बने, ऐसा संभव नहीं है। तो यदि आपको इस, इसका मतलब है कि आपको इसको बैलेंस करना पड़ेगा, तो यहाँ आपको टू लिखना पड़ेगा और यहाँ भी क्या लिखना पड़ेगा? टू। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल है और एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल है, और जब इनको मिलाया जाएगा तो टू मॉलिक्यूल ऑफ क्या बनेगा? H2O। तो यहाँ पर यही बात बताया गया कि किस प्रकार से इसको हम लोग एक बैलेंस्ड रूप में दिखाते हैं। The above reaction indicates that two molecule of hydrogen combined with one molecule of oxygen to form two molecule of water. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे लिखा हुआ क्या है, ये टू एच टू का क्या मतलब हुआ, प्लस ओ टू का क्या मतलब हुआ, प्लस टू एच टू ओ का क्या मतलब हुआ। एरो देंगे यहाँ पर। टू एच टू का मतलब हो गया दो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल, ओ टू का मतलब क्या हो गया, एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल क्या बनाता है, तो दो मॉलिक्यूल ऑफ एच टू ओ का फॉर्मेशन करता है। यहां पर इसका मतलब है कि यहां जो सामने लिखा हुआ है वह इसके मॉलिक्यूल को दिखा रहा है, और यहां भी सामने लिखा हुआ भी क्या दिखा रहा है, इसके मॉलिक्यूल को दिखा रहा है। जैसे मैं बता रहा हूं, अब बताइए आप, थ्री एच टू ओ तो एच टू ओ का कितना मॉलिक्यूल हो गया, तीन। फोर एच टू ओ तो एच टू ओ का कितना मॉलिक्यूल हो गया, फोर। फाइव एच टू तो हाइड्रोजन का कितना मॉलिक्यूल हो गया, पाँच। Six H two S O four तो H two S O four का कितना मॉलिक्यूल हो गया, छः। तो इस प्रकार से तीन चार पाँच छः ये जो लिखा हुआ है ये इसके मॉलिक्यूल को दिखा रहा है।
अब देखिए टू एच टू, तो यहाँ यह दो एच टू मॉलिक्यूल को दिखा रहा है और H2 में हाइड्रोजन का कितना एटम हो गया? दो। H2 का मतलब क्या हो गया कि हाइड्रोजन का एटम कितना हो गया? दो। O2 में ऑक्सीजन का एटम क्या हो गया? दो। तो आपको एटम और मॉलिक्यूल सबसे पहले यही सीखना है कि किस प्रकार से कैलकुलेट किया जाता है। तो थोड़ा मैं और प्रैक्टिस आपको करा दूं, यदि आपको यह आता है तो आगे आप वीडियो को बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एटम्स और मॉलिक्यूल को गिनना सीखेंगे। तो मैं शुरू से आपको सिखाता हूँ, यदि आता है आप तो वीडियो को आप आगे की ओर बढ़ा दें। जैसे आपको लिखा हुआ है H2, इसका मतलब हो गया है एक मॉलिक्यूल ऑफ H2, और इस एक मॉलिक्यूल ऑफ H2 में हाइड्रोजन के कितने एटम है? दो। लेकिन यदि लिखा है 2H2 तो आपको लिखना है मॉलिक्यूल और लिखना है एटम। एटम तो देखिए कैसे लिखेंगे। तो मॉलिक्यूल क्या हो गया? टू, और एटम क्या हो गया? फोर। इस प्रकार से आपको लिखना है Cl2, तो Cl2 में मॉलिक्यूल कितना हो गया आपका? वन, और एटम कितना हो गया? टू। लेकिन यदि लिखा है फोर सी एल टू तो मॉलिक्यूल क्या हो गया? फोर, और एटम क्या हो गया? एट। इस प्रकार से आपको लिखा है एच टू ओ, तो मॉलिक्यूल कितना हो गया? वन, और एटम क्या हो गया? तो हाइड्रोजन का दो एटम और ऑक्सीजन का एक एटम, तीन एटम हो गया। यदि आपको लिखा हुआ है फोर एच टू ओ तो मॉलिक्यूल कितना हो गया? फोर, और एटम कितना हो गया? तो यहाँ पर टू और वन थ्री, और थ्री इंटू फोर क्या हो गया? ट्वेल्व एटम। इस प्रकार से आप एटम और मॉलिक्यूल को गिन सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दो मॉलिक्यूल ऑफ H2 एक मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो दो मॉलिक्यूल ऑफ H2O का फॉर्मेशन होगा। तो यहाँ एक और बात सामने आती है कि तो यहाँ मास के तौर पे इसका कितना मास यूज होगा, इसका कितना मास यूज होगा और कितना मास बनेगा। तो आप देख सकते हैं इसका फोर यूनिट यूज होगा, इसका थर्टी टू यूनिट यूज होगा, क्योंकि सोलह गुना दो कितना हो गया? बत्तीस यू, और ये क्या हो गया? फोर you. तो आप देखेंगे कि टू एच टू ओ का फॉर्मेशन होगा और ये थर्टी सिक्स यू का फॉर्मेशन होगा। यहाँ पर आप ध्यान दें, हम लोग you use कर रहे हैं, ग्राम यूज नहीं कर रहे हैं। और जब हम लोग ग्राम यूज करना शुरू कर देंगे तो यह आ जाएगा मोल कॉन्सेप्ट। तो वह आगे बताया गया है, इस बुक में बड़ा क्लियर नहीं किया गया है, लेकिन मैं आपको अलग से वीडियो बताऊंगा जिसमें आपको मोल कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर यह बताया गया है कि चार यूनिट आपका लिया गया है H2, बत्तीस यूनिट लिया गया है O2, तो आप देखेंगे छत्तीस यूनिट क्या बन जाएगा आपका H2O बन जाएगा।
तो इसका मतलब एक मॉलिक्यूलर, अ, जो हम लोग इक्वेशन लिख रहे हैं, उस इक्वेशन से हम लोगों को उसके मॉलिक्यूल्स और एटम्स के बारे में पता चल रहा है कि कितने मॉलिक्यूल और कितने एटम उस रिएक्शन में भाग ले रहे हैं। और दूसरा हम लोगों को उसका वजन भी पता चल रहा है कि कितना वजन उसका यूज हो रहा है। We can infer from the above equation, ये जो एबव में इक्वेशन दिया गया उससे हम लोग क्या अनुमान लगा सकते हैं। The quantity of substance can be characterized by its mass और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल। तो आप देख सकते हैं इस इक्वेशन के द्वारा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल भी पता चल गया और मास भी पता चल गया, दोनों मैंने बताया। दो मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल, दो मॉलिक्यूल, चार यूनिट, बत्तीस यूनिट और छत्तीस यूनिट, तो इससे दोनों पता चल जाता है। नंबर ऑफ मॉलिक्यूल कितना यूज हुआ और कितना मास उस सब्सटेंस का यूज हुआ, ये दोनों चीज इस इक्वेशन से हमें पता चल जा रहे हैं। But a chemical reaction equation indicates directly the number of atoms और molecule taking part in the reaction. Therefore, it is more convenient to refer to a quantity of substances in terms of the number of its molecule or atoms rather than its masses. तो आप देख सकते हैं हम लोग यहाँ पर जो इक्वेशन बना रहे हैं वहाँ पर मॉलिक्यूल्स और एटम्स को ही दिखाते हैं, जबकि हम लोग यहाँ पर मास को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। So a new unit mole was introduced, one mole of any species atoms. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अब मोल कॉन्सेप्ट आया है, जिसको मैं अलग से आपको समझाऊँगा, तभी आपको अच्छा से समझ में आएगा। मॉलिक्यूल्स, आयन और particles is that quantity in number having mass equal to its atomics, atomic और मॉलिक्यूलर मास इन ग्राम्स। तो अब यह चीज आ गया मोल कॉन्सेप्ट, तो इसको हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ताकि आपको यह सब अच्छा से समझ में आए। उसको बहुत ही मेहनत से मुझे समझाना होगा और आपको भी समझना होगा। मोल कॉन्सेप्ट बहुत बच्चों का क्लियर नहीं होता है और इससे बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप ज़रूर उस वीडियो को देखें, तो आपका मोल कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर हो जाएगा। बहुत ही आसान शब्दों में मैं उसे आपको पढ़ाऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद। ये video science class 9 chapter 3 का पार्ट 12 है। अब और अब हम इस चैप्टर के सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक पर आ गए हैं, जिसे हम लोग कहते हैं मोल कॉन्सेप्ट। तो आप इस वीडियो को बड़ा ध्यान से देखें ताकि आपको मोल कॉन्सेप्ट समझ में आ सके। तो मैं थोड़ा पहले पढ़, पढ़ देता हूं, उसके बाद फिर मैं आपको मोल कॉन्सेप्ट समझाना शुरू करता हूं। The number of particles, atom, molecule और ions present in one mole of any substance is fixed with a value of 6.022 into 10 to the power 23. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 1 मोल दिखाया गया है कि वन मोल कोई भी पदार्थ है, जैसे कि एटम हो गया, मॉलिक्यूल हो गया या फिर आयन हो गया, तो वह कितने के बराबर होगा? 6.022 into ten to the power twenty three. इसे मैं और विस्तार करने वाला हूं अभी तुरंत। This is experimentally obtained value. This is an experimentally obtained value. तो यह एक एक्सपेरिमेंटली ऑब्टेन्ड वैल्यू है। इसका मतलब इस वैल्यू को एक्सपेरिमेंट के द्वारा निकाला गया है। This number is called the Avogadro constant और एवोगाद्रो नंबर, और इसको हम लोग एवोगाद्रो कांस्टेंट और एवोगाद्रो नंबर भी कहते हैं और इस प्रकार से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। Named in honour of the Italian scientist Amedeo Avogadro. तो एमेडो एवोगाद्रो के ही ऑनर में इसका नाम क्या लिखा गया है? एवोगाद्रो नंबर। तो यहां से भी आपका प्रश्न आता है एवोगाद्रो नंबर क्या है, एवोगाद्रो नंबर का वैल्यू क्या है। तो आप देख सकते हैं एवोगाद्रो नंबर या फिर वन मोल कोई भी चीज कितना है, 6.022 into ten to the power twenty three in number. तो यहीं से अब हम लोग अपना चैप्टर शुरू करते हैं। चलिए, तो सबसे पहला प्रश्न जो मैं आपको पूछने वाला हूं, बताइए, एक दर्जन, एक दर्जन कोई चीज यदि आप लेंगे तो कितना होगा? बारह। इसका मतलब क्या हो गया कि इस दर्जन के द्वारा हम लोग गिनती कर रहे हैं। पहले याद रखिए हम लोग को क्या करना है, गिनना है, गिनती करना है। एक दर्जन बराबर कितना हो गया? बारह। तो दो दर्जन कितना हो गया? चौबीस आइटम। कोई भी चीज ले लीजिए, चलिए एक, एक दर्जन पेन तो कितना हो गया? बारह पेन। दो दर्जन पेन कितना हो गया? चौबीस पेन। तो बताइए तीन दर्जन पेन कितना हो गया? तो ट्वेल्व इंटू थ्री। अब चलिए लिखते हैं ग्रॉस। तो एक ग्रॉस कितना हो गया? वन फोर्टी फोर आइटम। तो टू ग्रॉस कितना हो गया? Two into one forty four item. तो इसका मतलब वन डजन जो हम लोगों ने यूज किया, यह क्या हो गया? गिनने की इकाई हो गया। गिनते हैं इसके द्वारा। क्यों गिनते हैं? क्योंकि आसान पड़ता है। एक दर्जन जब हम लोग बोलेंगे तो आपको बारह आइटम मिल जाएगा। जैसे कि मार्केट में आप गए और आप बोलेंगे एक दर्जन कॉपी दीजिए, तो वह चुपचाप बारह कॉपी निकाल के देगा। तो यहां पर क्या हुआ, यह एक आसान तरीका हुआ बोलने का। बारह आइटम को दिखाने के लिए एक दर्जन का उपयोग कर रहे हैं। तो ठीक इसी प्रकार से यदि आप बोलेंगे वन मोल, तो इसमें कोई आइटम कितना आ जाएगा? तो six point zero two two into ten to the power twenty three items.
कुछ भी, तो यह भी गिनने का इकाई हो गया। इसका मतलब यदि वन मोल कहा गया कोई भी चीज का तो six point zero two two into ten to the power twenty three items आ गए। चलिए अभी हम लोग जो यूज करते हैं इसका, तो इसको एटम गिनते हैं, मॉलिक्यूल गिनते हैं या फिर आयंस को गिनते हैं। तो ये तो एक्चुअली ऐसे ही गिनना है आपको। अब इसे फैन, कुर्सी, टेबल आपको नहीं गिनना है, लेकिन मैं वही करवाने वाला हूं, वैसा करना नहीं है आपको। आप देख सकते हैं कितना बड़ा नंबर है, इतना बड़ा नंबर है जिसे गिनना असंभव है, इतना बड़ा नंबर को नहीं गिना जा सकता है। इसी कारण से मैं बोल रहा हूं कि इससे टेबल कुर्सी आपको नहीं गिनना है, लेकिन मैं आपको गिनवा रहा हूं तो आप गिने थोड़ा, तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगा और मोल आपके दिमाग में बैठ जाएगा। चलिए अब हम लोग गिनते हैं। एक मोल यदि आपको पेन दिया गया तो बताइए कितना पेन हो गया, six point zero two two into ten to the power twenty three pen. Pen लिखना यहां जरूरी है, क्यों वो मैं आपको बताऊंगा। चलिए यदि आपको दो मोल पेन दिया गया है तो कितना हो गया, six point zero two two into ten to the power twenty three into two pen. चलिए अब आपको मैं फाइव मोल पेंसिल देता हूं, तो कितना पेंसिल आपके पास है, तो फाइव मोल पेंसिल मैंने दिया, तो बताइए कितना पेंसिल है, तो six point zero two two into ten to the power twenty three into five pencil. तो आप देखेंगे कि मोल के द्वारा आप गिन रहे हैं, गिनती कर रहे हैं। अब एक और मैं देता हूं वन डजन पेंसिल, तो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व पेंसिल। टू डजन कितना हो गया, ट्वेल्व इंटू टू हो गया। वन ग्रॉस तो one forty four, two gross तो two into one forty four, तो one mole, one mole glass दिया तो कितना दिया, six point zero two two into ten to power twenty three. चलिए हाफ मोल आपको ग्लास दिया, ग्लास समझ रहे हैं आप, तो six point zero two two into ten to power twenty three बटा टू। तो अब आप अच्छा प्रकार से समझ गए होंगे, अच्छे से समझ गए होंगे कि मोल क्या है। एक नंबर को गिनना है, मतलब कि किसी को गिनना है, किसी चीज को गिनना है तो उसके लिए हम लोग मोल का यूज करते हैं। तो किसी चीज में आपको पेन पेंसिल नहीं गिनना है, क्या गिनना है, एटम्स को गिनना है, मॉलिक्यूल्स को गिनना है, या फिर किसको गिनना है आपको, आयंस को गिनना है। तो वहां पर क्या चीज का यूज होगा, मोल का यूज होगा। चलिए अभी पहले गिनने वाला काम करते हैं, उसके बाद आगे हम लोग काम करेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं एकदम शुरुआत से। तो आप पहले बताइए एटम है कि मॉलिक्यूल है? हाँ, ये एटम है। तो यदि मैं आगे लिख दूं वन मोल क्या लिख दूं? वन मोल H में कितना एटम होगा? तो बताइए कितना होगा? तो 6.02 point zero two into ten to the power twenty three atom of H। मैंने तो बोला आपको कि वन मोल है तो 6.022 ऐसे गिनना है। तो चलिए मैं आपने आपको दो मोल दिया H का, तो कितना हो गया H का संख्या बताइए, संख्या गिनती बताइए। 6.022 into ten to power twenty three into two atom of H, इस प्रकार से गिनना है आपको। चलिए मैं आपको 50 मोल H दिया, मोल ऐसे भी, इसको ऐसे ही लिखते बेसिकली। तो हम लोग क्या बोलेंगे, 6.022 into ten to power twenty three into पचास एटम ऑफ H, इस प्रकार से हम लोग गिन सकते हैं। तो अब एक और देते हैं 0.5 मोल ऑफ H, तो आप इसको कैसे गिनेंगे? तो 6.022 into ten to the power twenty three into zero point five atom of H। Atom of H लिखना यहां जरूरी है। तो देखा आपने, एक मोल में कितना H का एटम होगा तो इतना होगा, दो मोल में इतना, तीन मोल में इतना, पचास मोल में इतना, पॉइंट फाइव मोल में इतना। तो मैंने तो सिखाया आपको गिनती करना। अब और कुछ गिनते हैं, चलिए। तो अब हम लोग गिनते हैं H2। H2 देख रहे हैं आप, तो यहां पर दो चीज गिना जा सकता है, ध्यान दीजिए। H2 बोलेंगे तो ये हो गया मॉलिक्यूल, और H बोलेंगे तो हो गया ये एटम। अभी जब सिर्फ यही लिखा हुआ है तो आप बताइए कि कितना मॉलिक्यूल है, तो वन मॉलिक्यूल है, वन ओनली, एक, 6.022 नहीं है, सिर्फ एक है। और एटम कितना है, मॉलिक्यूल कितना हो गया वन, और एटम कितना हो गया ये टू एटम हो गया। ठीक है, H2 में कितना मॉलिक्यूल हो गया, एक मॉलिक्यूल, और H2 में एटम कितना हो गया, दो एटम ऑफ हाइड्रोजन और वन मॉलिक्यूल ऑफ H2। और बताइए थोड़ा, O2 में वन मॉलिक्यूल ऑफ O2 और ऑक्सीजन का कितना एटम हो गया, दो। N2 में नाइट्रोजन का एक मॉलिक्यूल और एटम कितना हो गया, दो। S8 में बताइए सल्फर का मॉलिक्यूल कितना है, एक मॉलिक्यूल है, और उसमें एटम कितना है, आठ। इस प्रकार से आप गिन पा रहे हैं। तो चलिए अब हम लोग मोल में इसको गिन के देखते हैं। अभी एक एक मैंने दिया था, सिर्फ एक दिया था, वन दिया था, तो आपने गिन लिया। अब एक मोल देते हैं तो क्या आप गिनते हैं या नहीं, वही हम लोग देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। अब हम लोग देखेंगे वन मोल को आप गिन पा रहे हैं या नहीं। अब मैं लिखता हूं वन मोल H two. तो आप देख सकते हैं यहाँ मॉलिक्यूल को भी गिनना है और एटम को भी गिनना है। तो मॉलिक्यूल यदि गिनेंगे तो कितना होगा? 6.022 into ten to the power twenty three molecule of H two. एकदम क्लियर है कि H2 का कितना मॉलिक्यूल हो गया? तो एक मोल है तो 6.022 ten to the power twenty three. लेकिन यदि एटम गिनना हो तो एक में कि, एक मॉलिक्यूल में कितना एटम है? दो, तो इतना मॉलिक्यूल में कितना एटम हो जाएगा? तो 6.022 into ten to the power twenty three into two atom of H, यहाँ H लिखेंगे। एस एट, एस एट का मैंने आपको एक मोल दिया, कितना मोल दिया? तो बताइए एक मोल में कितना एस एट है, गिनिए, एक मोल में कितना एस एट है बताइए। तो six point zero two two into ten to the power twenty three molecule of S eight. तो यदि मैं एटम बोलूं तो क्या करेंगे? तो six point zero two two into ten to the power twenty three into eight atom of sulphur बोल सकते हैं। एक और मैं बता रहा हूं, वन मोल, मान लीजिए मैंने O2 आपको दिया और मैंने पूछा इसका मॉलिक्यूल बताइए, तो कितना मॉलिक्यूल हो गया? Six point zero two two into ten to the power twenty three. यहाँ पर आप मैंने टू टू का यूज़ किया है तो यहाँ टू टू यूज़ किया जाता है, टू थ्री यूज़ किया जाता है, तो अलग-अलग बुक्स में आपको अलग-अलग मिलेगा। क्या लिखें बताइए? मॉलिक्यूल्स ऑफ क्या लिख दें? O2। तो बताइए O का कितना एटम हो गया? Six point zero two two into ten to the power twenty three into what? Two atom of O. इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि आपने मॉलिक्यूल को गिनना सीख लिया और एटम को भी गिनना सीख लिया। इससे आपका एग्जाम में प्रश्न आएगा कि मोल में यदि हम लोग मोल का यहाँ यूज कर रहे हैं तो उसमें एटम्स गिनना है और मॉलिक्यूल गिनना है। तो ये तो बात हुआ, यदि यहाँ सामने क्या लिखा हुआ है, वन मोल लिखा हुआ है, वन मोल लिखा हुआ है, मोल लिखा हुआ है, लेकिन सामने कुछ ना लिखा रहे, सिर्फ लिखा रहे O2, तो इसका क्या मतलब हो सकता है? इसका मतलब हो सकता है कि O में सिर्फ दो एटम हो, दो एटम जिसको आप गिन सकते हैं वन टू, या फिर इसका मतलब हो सकता है एक मोल भी मतलब हो सकता है, मतलब आगे यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है तो दोनों मीनिंग हो सकता है। अब किस रूप में आपको वहां प्रश्न दिया गया है वैसा यहाँ पर उसको आपको समझना पड़ेगा। तो मैं ज़्यादा कंफ्यूज आपको नहीं करना चाहता, मैं बहुत सिंपल वे में आपको बताना चाहता हूँ जिससे कम से कम आपको यह समझ में आए। तो अब आप कुछ और कर लीजिए, एक दो मैं और बता देता हूँ। चलिए जैसे कि एक दो और देखते हैं, अब थोड़ा बड़ा देखते हैं, एच टू ओ देखते हैं, ठीक है। H two O one mole मैं लिख देता हूं, तो वन मोल एच टू ओ में एच टू ओ का कितना मॉलिक्यूल होगा, तो six point zero two two into ten to the power twenty three molecule of H two O होगा। एकदम क्लियर है ना? मैंने तो गिनना सिखाया, एक मोल में six point zero two two, दो मोल में टू इंटू, तीन मोल में थ्री इंटू, फोर मोल में फोर इंटू। तो ये तो मैंने बताया आपको शुरू में, गिनना है सिर्फ, ये एक नंबर है जिससे हमको क्या कर देना है, गिन देना है। लेकिन एटम अब निकालेंगे तो देखेंगे हाइड्रोजन का एटम कितना है, तो number of hydrogen atom H atom कितना हो गया, तो ये हो गया six point zero two two into ten to the power twenty three into क्या हो जाएगा बताइए जल्दी से, टू एटम ऑफ हाइड्रोजन। जबकि ऑक्सीजन का एटम कितना हो गया, नंबर ऑफ ऑक्सीजन एटम बराबर क्या हो गया, six point zero two two into ten to the power twenty three into two लिख दूं क्या, नहीं, वन एटम ऑफ ऑक्सीजन। समझ में आ रहा है क्या? तो इस प्रकार से आप मोल का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो मैं आपको बता रहा हूं। तो अभी ये पूरा कंप्लीट नहीं हुआ, अभी भी बहुत आगे तक जाएगा, तो लगातार आप वीडियो को देखिए। इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो है जस्ट उसको तुरंत देखिए तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यह video science class nine chapter three का पार्ट थर्टीन है और हम लोग मोल कॉन्सेप्ट को पढ़ रहे हैं, तो आप पार्ट ट्वेल्व जरूर देखें, तभी यह पार्ट आपको समझ में आएगा, नहीं तो यह आपको बिल्कुल भी नहीं समझ में आने वाला है। तो आप जरूर पार्ट ट्वेल्व को देखें, उसके बाद इस वीडियो को देखें तो आपको तुरंत यह समझ में आने लगेगा। तो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा मोल के द्वारा हम लोग नंबर को काउंट कर रहे थे। जैसे फिर से मैं बता दूं, यदि लिखा हुआ है वन मोल एच टू ओ, तो आप देखेंगे कि इस वन मोल एच टू ओ में कितने मॉलिक्यूल्स हैं, बताइए कितने मॉलिक्यूल्स हैं, तो six point zero two two into ten to the power twenty three molecule हैं।
of H two O, मतलब एच टू ओ को हम लोग गिन रहे थे, और जब एच टू ओ को हम लोग गिन रहे थे तो हम लोगों ने गिना इस प्रकार से कि यदि एक मोल आपको दिया गया है तो उसमें six point zero two two into ten to the power twenty three molecule होगा। तो मान लीजिए आपको दो मोल दिया गया है तो two into six point zero two two होगा। पूरा मैं नहीं बोल रहा, आप समझ जाइएगा। तीन मोल दिया गया है तो three into six point zero two two, चार मोल दिया गया है तो four into six point zero two two, H two आपके पास है। तो आप क्या कर रहे हैं, एच टू को गिन रहे हैं, गिन रहे हैं, वन टू थ्री फोर जैसे गिना जाता है वैसे आप इसको गिन रहे हैं। लेकिन मान लीजिए अब मैं इसको थोड़ा सा चेंज करता हूं इस प्रश्न को कि यदि आपको 6.022 into ten to the power twenty three molecule किसी ने दिया है एच टू ओ का, तो बताइए आपके पास कितना मोल है? तो हाँ, वन मोल है। तो चलिए, यदि किसी ने आपको two into six point zero two two into ten to the power twenty three molecule of H two O दिया है तो बताइए आपके पास कितना मोल है? तो दो मोल है। तो किसी ने आपको 15 इंटू यही चीज दिया है मॉलिक्यूल ऑफ एच टू ओ, तो आपके पास कितना मोल है? तो 15 मोल है। बहुत आसान है। तो यदि किसी ने आपको three point zero one one into ten to the power twenty three H two O के मॉलिक्यूल को गिन के आपको दे दिया कि लो भाई आप, तो कितना मोल होगा बताइए? हाँ, आधा मोल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आधा मोल, हाफ मोल हो जाएगा। तो अब आप समझ रहे हैं कि ये मोल से हम लोग क्या कर रहे थे, गिनती कर रहे थे, गिन रहे थे। आगे भी आपको गिनना ही है कि कितना एटम्स होगा, कितना मॉलिक्यूल होगा, इसको हम लोग क्या करते हैं, गिनते हैं। लेकिन आ जाए वजन निकालना तो क्या करेंगे? जैसे कि आपको एक मोल एच टू ओ दिया गया है, एक मोल, तो बोले कि इसका वजन बताइए। तो वजन बताना भी बहुत ही आसान है। तो जैसे हम लोगों ने मॉलिक्यूलर मास निकाला था, जैसे मॉलिक्यूलर मास याद कर लीजिए, एच टू ओ का हम लोगों ने कैसे निकाला था, वन इंटू टू याद करके निकाला था, और प्लस ओ का सिक्सटीन होता है, याद किया था, तो सिक्सटीन इंटू वन सिर्फ एक है इसलिए, तो ये क्या गया अट्ठारह यूनिट हम लोग लिख रहे थे, you use कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक है, वन ओनली वन, इसलिए हम लोग इसका अट्ठारह यूज you यहाँ पर लिख रहे थे। याद है आपको? एक और बता देता हूँ, सी ओ टू, तो आप देखेंगे कि बारह प्लस सोलह गुना दो, तो ये हो जाएगा फोर्टी फोर you. सिर्फ एक सी ओ टू आपको किसी ने दे दिया, वन, एक, एक, ओनली वन, तो कितना हो गया चौवालीस यू. और सिर्फ एक एच टू ओ दे दिया तो कितना हो गया अट्ठारह यू. लेकिन किसी ने यदि आपको एक मोल दे दिया, इतना सारा दे दिया, इतना सारा जिसको आप कभी गिन ही नहीं सकते हैं, यदि एक दिया था तब तो आप गिन सकते हैं, खुद से गिन सकते हैं।
लेकिन इतना सारा यदि किसी ने दे दिया, इतना सारा मतलब बताइए कितना मोल है ये, एक मोल दे दिया तो इसका वजन कितना होगा? तो इसका वजन में यू के जगह हम लोग सिर्फ ग्राम लिखना शुरू कर देंगे। तो जैसे 18 यू आया तो इसको लिखेंगे 18 ग्राम, बस इतना सा अंतर है कि यहाँ पर हम लोग किस चीज का यूज करना शुरू कर देते हैं, ग्राम। मतलब यदि कोई एक मोल सब्सटेंस आपको मिला है तो इसका वजन जो निकलेगा वह यू में नहीं निकलेगा, बल्कि किसमें निकलेगा, ग्राम में। तो अब हमारा यही कॉन्सेप्ट क्लियर है, अब इसी को हम लोग को याद करके चलना है। चलिए हम लोग अब देखते हैं कि कैसे कैसे करना है। तो यदि आपको एक मोल एच टू ओ दिया गया तो कितना वजन हो गया, 18 ग्राम। तो यदि दो मोल एच टू ओ दिया गया तो कितना ग्राम हो गया, 36 ग्राम, 18 गुना दो। तो यदि तीन मोल दिया गया तो कितना हो गया, 18 गुना तीन। यदि पांच मोल दिया गया तो कितना वजन हो गया, 18 गुना पांच, 90 ग्राम। उल्टा भी कर सकते हैं, यदि किसी ने आपको 18 ग्राम एच टू ओ ला के दे दिया कि लो भाई 18 ग्राम एच टू ओ लो, तो बताइए कितना मोल आपके पास है, तो एक मोल है। तो कोई एक व्यक्ति था जिसने आपको एच टू ओ दिया और उसने 90 ग्राम, 90 ग्राम आप समझ सकते हैं, इसको आसानी से हम लोग तौल सकते हैं, तो 90 ग्राम पानी ला के आपको दे दिया और पूछा कि भाई बताओ जरा कि इसमें कितना मोल है, तो आप बोल देंगे कि कितना मोल है, 5 मोल, क्योंकि एक मोल में 18 ग्राम तो 5 मोल में कितना हो गया, 90 ग्राम। बहुत आसान है। चलिए और प्रैक्टिस करते हैं। तो यदि आपको 9 ग्राम दिया गया है, मैं यहां लिख देता हूं एच टू ओ, तो अब देखते हैं यदि आपको 18 ग्राम दिया है तो बताइए कितना मोल हो गया, 1 मोल। तो बताइए 36 ग्राम मिला तो कितना हो गया, 2 मोल। तो यदि 9 ग्राम मिला तो कितना मोल हो गया, हाफ मोल। तो यही है मोल कॉन्सेप्ट, बस इतना ही है। यदि आप इसे समझ गए तो सब प्रश्न आप उत्तर कर सकते हैं, लेकिन इसको आपको समझना पड़ेगा, जिसे मैं और, और आपको समझाने वाला हूं। तो पहला तो आपने सीख लिया, यह सीख लिया कि किस प्रकार से मोल से ग्राम में बदलेंगे, वजन में बदलेंगे, और इधर ग्राम से मोल में बदलेंगे। इसका फॉर्मूला मैंने नहीं बताया, लेकिन आप वर्बली तो इसको कर सकते हैं। फिर से देखते हैं, यदि 6 मोल है तो कितना वजन हो गया, तो सिक्स इंटू एटीन ग्राम हो गया। 10 मोल है तो कितना हो गया, 180 ग्राम। 180 ग्राम पानी आप देख सकते हैं, जैसे कि 1000 ग्राम मैं आपको दे सकता हूं पानी, 2000 ग्राम दे सकता हूं, उसमें मोल निकालिए, ऐसा भी प्रश्न आ सकता है। तो सबसे पहला आता है आपका प्रश्न यही जो मैं बताने वाला हूं, नंबर ऑफ मोल कैलकुलेट करिए, find out number of moles. हम लोग एनसीईआरटी ही पढ़ रहे हैं, तो पहला क्या गया, number of mole को आपको निकालना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर calculate the number of moles लिखा गया है और आपको मोल को कैलकुलेट करना है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका यहाँ पर फॉर्मूला भी दिया गया है। The number of moles, इसी फॉर्मूला से हम लोग को इसको बनाना है। The number of moles given mass बटा मोलर मास, तो आपका मोल्स निकल जाएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं कैसे मोल्स को निकालना है। तो आप देख सकते हैं जैसे मैंने यहाँ प्रश्न लिख दिया है, calculate the number of moles in 90 gram of water, 36 gram of water, 18 gram of water. तो अब मैं तो, तो आप इसको आसानी से बना सकते हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं हम लोगों ने यहाँ पर बनाया भी है। तो मैं आपसे पूछता हूं और आप जरा बताएं। चलिए, आपको 18 ग्राम वाटर दिया गया है तो कितना मोल हो गया? एक मोल। 36 ग्राम में 2 मोल, 90 ग्राम में 5 मोल। अब तो आप बता सकते हैं एक मोल में 18 ग्राम, 2 मोल में 36 ग्राम, 3 मोल में 18 इंटू थ्री, फोर मोल में 18 इंटू फोर, फाइव मोल में 18 इंटू फाइव। और 18 हम लोगों ने कैसे कैलकुलेट किया यह भी मैंने बता दिया है आपको। तो अब इसको हम लोग फॉर्मूला से भी बना सकते हैं। तो फॉर्मूला क्या है? Number of moles. Number of mole क्या हो गया? गिवन मास बटा मोलर मास। तो मोलर मास आपको कैलकुलेट कर लेना है। जैसे एच टू ओ का हम लोगों ने क्या किया, one into two plus sixteen क्या हो गया? 18 ग्राम। तो मोलर मास आपको कैलकुलेट करके नीचे लिख देना है 18 ग्राम। और गिवन मास यही है, इसी को आपको ऊपर लिखना है। ऊपर लिख देंगे 90 ग्राम, तो क्या हो गया? 5। दूसरा 5 मोल, ये आंसर हो गया। दूसरा प्रश्न क्या है? 36 ग्राम, तो लिख देंगे 36 ग्राम और नीचे क्या लिख देंगे? 18 ग्राम, तो हो जाएगा आपका 2 मोल्स आंसर। तीसरा 18 ग्राम एच टू ओ है, तो ऊपर ऊपर क्या लिख देंगे? 18 ग्राम गिवन है और नीचे 18 ग्राम आपका क्या हो गया? मोलर मास है, तो ये हो गया आपका बताइए 1 मोल। तो इस प्रकार से नंबर ऑफ मोल्स आप कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन यहां पर आपका आ गया एक 44 ग्राम CO2। तो CO2 का जब मोलर मास निकालेंगे तो आएगा आपका 12 प्लस 16 गुना 2, और ये आ जाएगा। और ऊपर कितना दिया गया है? 44 ग्राम दिया भी गया है, तो 44 ग्राम और नीचे क्या हो गया? 44 ग्राम, तो यानी कि कितना हो गया? 1 मोल। तो अब आप समझ गए होंगे कि किस प्रकार से जो वजन दिया गया है उससे हम लोग मोल निकाल सकते हैं और मोल दिया गया है तो उससे वजन निकाल सकते हैं। थोड़ा और प्रैक्टिस मैं कराता हूं आपको। अब हम लोग CO2 को लेके प्रैक्टिस करते हैं। तो 1 मोल CO2 carbon dioxide में बताइए इसका कितना ग्राम होगा? तो बहुत आसान है, 12 प्लस 16 गुना दो, तो ये हो गया 44 ग्राम। इसका मतलब क्या हो गया कि यदि वन मोल CO2 आपको मिलेगा तो कितना ग्राम हो गया? 44 ग्राम। तो यदि आपको मैंने दो मोल दे दिया तो कितना हो गया? 44 फोर इंटू टू। यदि मैंने आपको तीन मोल CO2 दिया तो कितना वजन हो गया? 44 ग्राम इंटू थ्री। यदि मैंने आपको 20 मोल दिया तो 44 फोर इंटू बीस, इस प्रकार से। अच्छा, अब मैं आपको देता हूं आधा मोल, तो आधा मोल में क्या हो गया? तो 44 ग्राम गुना आधा, हाफ कर सकते हैं, तो क्या हो गया? 22 ग्राम। चलिए इसको उल्टा करके भी प्रश्न करते हैं हम लोग। मैं चाह रहा हूं कि आप मोल कॉन्सेप्ट पूरा सीख जाएं, इसीलिए मैं इतना आपको प्रैक्टिस करा रहा हूं। तो वन मोल CO2 का वजन बताइए, 44 ग्राम हो गया। तो अब हम लोग उल्टा करते हैं, तो बताइए 44 ग्राम में कितना मोल? एक मोल। तो 88 ग्राम में कितना हो गया? दो मोल। तो यदि मैं बोलूं 22 ग्राम में कितना हो गया, तो आधा मोल हो गया। इस प्रकार से अब आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसके पहले मैंने आपको बताया था मोल में पार्टिकल को या फिर बोले एटम्स और मॉलिक्यूल्स को गिनना। तो चलिए अब हम उसको करते हैं फिर, और दोनों को मिला के अब हम लोग प्रश्न करेंगे। तो अब देख सकते हैं आप, H2O का ही उदाहरण ले लेता हूं क्योंकि मैंने उसी से आपको समझाया है। देखिए, वन मोल मैंने आपको H2O दिया और बोला कि भाई आप क्या करो, इसको गिन के बताओ कितना H2O आपको मैंने दिया, गिनिए, वजन नहीं निकालने को बोला है, बोला है गिनिए। बताइए कितना गिनेंगे आप? तो आप गिनेंगे six point zero two two into ten to the power twenty three molecule लिखना हुआ ऑफ H2O। मैंने ये पढ़ाया है आपको, दो वीडियोस मैं बनाया हूं, दोनों वीडियो आप देखें तभी आप पूरा कंप्लीट ये सीख पाएंगे। वन मोल H2O मैंने दिया और आपको बोला कि आप गिनिए, तो आप गिनेंगे तो क्या आ जाएगा? Six point zero two two into ten to the power twenty three molecule of H2O। तो अब मैं आपको बोलता हूं कि इसका वजन करिए, तो बताइए कितना वजन आएगा। तो आप झट से लिख सकते हैं 18 ग्राम, क्योंकि मैंने आपको पढ़ा दिया है। तो कुल मिला के बस यही, इसी, इन्हीं तीनों में आपको घूमना है और इसी से प्रश्न आपको आएगा, इधर से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, बस यही। और वही मैं अभी आपको कराने वाला हूँ। यदि आप इसको कर लेंगे तो आप ज़रूर मोल कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन बना पाएंगे। वीडियो कुछ लंबा हो रहा है लेकिन मैं फिर भी आपको सिखा रहा हूँ।
तो आप देख सकते हैं एक मोल H2O में वजन कितना हो गया? 18 ग्राम, यानी कि 18 ग्राम पानी आपको मिल गया। तो उसमें आप H2O गिनने बैठेंगे, एक H2O, दो H2O, तीन H2O, तो बताइए कितना H2O आपको मिलेगा? 6.022 into ten to the power twenty three H two O आपको मिलेगा। तो अब इसका मतलब हो गया कि 6.022 into ten to the power twenty three molecule आपको H2O दिया गया, तो उसका मोल कितना हो गया? वन मोल, और वजन कितना हो गया? 18 ग्राम। या फिर उल्टा बोले तो 18 ग्राम में वन मोल और वन मोल में कितना H2O? 6.022। तो डायरेक्ट पूछा गया कि यदि 6.022 H2O आपको दिया गया है बताइए तो उसका कितना वजन, तो आपको बताना होगा 18 ग्राम। इसका उल्टा 18 ग्राम में कितना मॉलिक्यूल, तो 6.022। मैंने बताया, शॉर्ट बता रहा हूं आपको, पूरा मैं नहीं बोल रहा हूं। तो 18 ग्राम में 6.022 मॉलिक्यूल और 6.022 मॉलिक्यूल में कितना वजन? 18 ग्राम। तो अब इसी को लेके हम लोग आगे की वीडियो में बहुत सारे प्रश्न को करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिए, धन्यवाद। ये video science class nine chapter three का पार्ट 14 है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि इन वीडियोस में मैं आपको मोल कॉन्सेप्ट के बारे में बता रहा हूं। तो जैसा कि पीछे के वीडियो में हम लोगों ने यहाँ तक पढ़ा था कि यदि एक मोल H2O है तो हम लोगों ने जान, यह जान लिया था कि किस प्रकार से उसका हम वजन निकालेंगे। तो एक मोल H2O है तो कितना वजन हो गया? 18 ग्राम। और एक मोल H2O में कितने H2O के मॉलिक्यूल हैं, तो यह हो गया 6.022 into ten to the power twenty three. तो इस पर बहुत सारा प्रैक्टिस मैंने कराया है, तो अब मुझे उम्मीद है कि आप इसे आसानी से निकाल सकेंगे। तो अब चलिए हम देखते हैं और आगे। तो अब देख सकते हैं आप यहाँ कन्वर्जन टाइप का यह क्वेश्चन हो गया कि यदि एक मोल H2O है तो उसको ग्राम में वजन बताइए, उसका ग्राम में बदलिए। यदि ग्राम में वजन दिया गया है तो उसका मोल बताइए, यदि मोल दिया गया है तो उसका पार्टिकल्स बताइए, मतलब मॉलिक्यूल्स बताइए, एटम्स बताइए, या फिर मॉलिक्यूल्स या पार्टिकल्स दिए गए हैं तो आप इसका मोल बताइए, या फिर आपको ग्राम दिया गया है तो उसका पार्टिकल्स बताइए, या पार्टिकल दिया गया है तो ग्राम बताइए। तो बहुत प्रकार से प्रश्नों को पूछा जा सकता है। तो चलिए हम लोग सभी प्रश्नों को एक साथ ही देखते हैं और इसको वर्बली ही हम लोग इसको बनाएंगे। तो जैसा बहुत सारा प्रैक्टिस मैंने कराया है, यदि आपको एक मोल H2O दिया गया तो कितना ग्राम हो गया? 18 ग्राम। दो मोल दिया गया तो 18 गुना दो, तीन मोल दिया गया तो 18 गुना तीन, चार मोल दिया गया तो 18 गुना चार, पाँच मोल दिया गया तो 18 गुना पाँच, मतलब कि 90 ग्राम। इसका उल्टा भी हम लोगों ने कर लिया है, 18 ग्राम वाटर आपको दिया गया है तो कितना मोल हो गया? एक मोल। 36 ग्राम है तो दो मोल, 90 ग्राम है तो पाँच मोल। इस पे प्रश्न भी हम लोगों ने बनाए हैं।
अब अब देखते हैं हम लोग कि पार्टिकल्स, तो एक मोल एच टू ओ में कितना हो गया? Six point zero two two, ये पूरा मैं नहीं बोलूँगा। दो मोल में कितना हो गया? Two into six point zero two two. तीन मोल में कितना हो गया? Three into six point zero two two. इसका उल्टा कर देंगे तो यदि six point zero two two into ten to the power twenty three molecule H two आपको मिला है तो कितना मोल है? एक मोल। तो two into six point zero two two into ten to the power twenty three मिला तो कितना मॉलिक्यूल हो गया आपको? सॉरी, कितना मोल हो गया? तो दो मोल हो गया। थ्री इंटू मिला तो कितना मोल हो गया? तीन मोल। फोर इंटू मिला तो कितना मोल हो गया? चार मोल। यह तो आप कर सकते हैं यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ, यह आपको अब आता है। लेकिन अब यहाँ से यहाँ इसका कन्वर्जन कैसे करेंगे तो बहुत ही आसान है, यह भी, इससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। अब कभी आपको प्रश्न पूछा गया जैसे कि आपको 18 ग्राम वाटर दिया गया है तो calculate, calculate number of molecule of H two O in 18 gram of water. इस प्रकार का आपको प्रश्न मिल गया कि calculate number of molecule of H two O in 18 gram of water. 18 gram water दिया गया है और उसमें एच टू ओ मॉलिक्यूल को कैलकुलेट करना है, तो ऐसे तो आप वर्बली कर सकते हैं। 18 ग्राम मतलब एक मोल और एक मोल में कितना हो गया? 6.022। आप तो आंसर कर सकते हैं। 18 ग्राम में कितना मोल हो गया? एक मोल, और एक मोल में कितना हो गया? 6.022। यदि आपको इसको बनाना है तो इस प्रकार से कर सकते हैं आप, number of mole given mass बटा मोलर मास। तो गिवन मास कितना हो गया? 18 ग्राम आपको दिया गया है। मोलर मास इसका कितना हो गया? 18 ग्राम आपको निकालना है, तो ये कितना हो गया? 1 मोल। अब आपका 1 मोल निकल गया तो पार्टिकल कितना हो गया? तो 1 मोल में आप देख सकते हैं 1 मोल में 6.022 into ten to the power twenty three molecule of, of क्या हो गया? एच टू ओ। यही आंसर हो गया आपका। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं प्रश्न को आप बना सकते हैं। तो जिधर से भी प्रश्न पूछा जाए उस साइड से आप प्रश्न को कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग अपने बुक की ओर पढ़ते हैं और अब आपको मोल कॉन्सेप्ट बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा जो बुक में लिखा हुआ है। तो जैसा कि हम लोग पढ़ रहे थे, the number of particles, atoms, molecules और ion present in one mole of any substance is fixed, यह फिक्स्ड होता है और इसका वैल्यू क्या होता है? Six point zero two two ten to the power twenty three, जिसको मैंने पहले ही बताया, इसको हम लोग एवोगाद्रो नंबर भी कहते हैं। इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था कि वन मोल ऑफ कोई भी चीज़ आप लेंगे तो पार्टिकल कितने हो जाएंगे? Six point zero two two into ten to the power twenty three in number में हो जाएंगे। एक दर्जन आप लीजिएगा तो बारह हो जाएगा, एक ग्रॉस लीजिएगा तो एक सौ चवालीस हो जाएगा। तो ये सब अब आपको पता है।
Besides being related to a number, a mole has one more advantage over a dozen or a gross. This advantage is that mass of one mole of a particular substance is also fixed. तो जैसे कि आप एक दर्जन केला लेते हैं और एक दर्जन आप मान लीजिए अंगूर लेते हैं, तो क्या उनका वजन बराबर होगा क्या? नहीं, इसका वजन बराबर नहीं होगा। या फिर इस प्रकार से मैं बोलूं, एक दर्जन आप केला, एक दर्जन केला लेंगे पका हुआ, एक दर्जन केला लेंगे आप कच्चा, और एक दर्जन केला आप लेंगे छोटा-छोटा, एक दर्जन केला आप लेंगे बड़ा-बड़ा, तो इन सब का वजन आपस में बराबर होगा क्या? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है। तो हम लोगों ने जो पीछे के वीडियोस में पढ़ा है उससे तो यह पता चल गया कि एक मोल कोई सब्सटेंस हम लोग लेंगे, जैसे एक मोल एच टू ओ लिया जाएगा, चाहे कहीं से भी लिया जाएगा, तो उसका वजन अब क्या होगा, हमेशा फिक्स होगा, 18 ग्राम ही होगा। या आप नल, ना, नल से लें या फिर आप कुआँ से लें या फिर आप नदी से लें, यदि एक मोल एच टू ओ है तो इसका वजन क्या होगा, 18 ग्राम, ये तो फिक्स होगा। यही बात यहाँ बताया गया है। The mass of one mole of a substance is equal to its relative atomic mass और मॉलिक्यूलर मास इन ग्राम्स। तो हम लोगों ने देख लिया है कि किसी भी चीज़ का वन मोल का आप मास निकालेंगे तो वह इसके मॉलिक्यूलर मास के बराबर होगा। जैसे वन मोल यदि आप लेंगे सी ओ टू तो 44 ग्राम हो जाएगा, वन मोल आप एच टू ओ लेंगे तो 18 ग्राम हो जाएगा। ये तो मैंने आपको सब बता दिया है, तो वही बातें अब लिखी गई हैं, सिर्फ मैं इसको पढ़ के बता देता हूँ। The atomic mass of element given us the mass of one atom of that element in atomic mass unit U. To get a mass of one mole of atom of that element, that is molar mass, we have to take the same numerical value but change in units. U से हम लोग क्या कर देंगे, ग्राम। तो ये मैंने बता दिया है, जब भी एक मोल लिया जाएगा तो इसको हम लोग ग्राम में व्यक्त करते हैं, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, ग्राम मॉलिक्यूलर मास भी कहते हैं। देख सकते हैं आप, for example atomic mass of hydrogen is one U, और लेकिन हाइड्रोजन का एक मोल का मास क्या हो जाएगा, वन ग्राम। यदि सिर्फ वन, वन एच टू ओ हम लोग निकालेंगे तो मैंने आपको बताया था पीछे के वीडियोस में आप देख सकते हैं, इसको हम लोग 18 यू बोलेंगे। लेकिन वन मोल यदि हम लोग कहते हैं तो यह हो गया आपका 18 ग्राम। इसको हम लोग ग्राम में व्यक्त करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ बहुत सारा उदाहरण दिया गया और बहुत वही सब बातें लिखी गई हैं जो कि मैंने आपको पीछे के वीडियोस में पढ़ाया है। तो यदि मैं इसको वापस से पढ़ाना शुरू करूँ तो आप हो सकता है कंफ्यूज भी हो जाए, तो आप इसे अपना रिवाइज कर लें, एक बार खुद से ही पढ़ लेंगे।
तो इसे मैंने आपको पहले ही पढ़ा दिया है, पूरा डिटेल में पढ़ाया है, तो आप इसके पहले जो दो वीडियोस मैंने बनाया उनको जरूर देखें। तो मुझे उम्मीद है कि मोल कॉन्सेप्ट आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। The word mole was introduced around 1896 by Ostwald, who derived the term from the Latin word moles, meaning heap और पाइल। तो आप देख सकते हैं ओस्टवाल्ड के द्वारा यह वर्ड डिराइव किया गया, जिसका मतलब क्या होता है, हीप या फिर पाइल होता है। अब substance may be considered as a heap of atoms और मॉलिक्यूल्स। तो जैसा कि आप देख सकते हैं एक सब्सटेंस को हम लोग क्या मानते हैं, हीप ऑफ मॉलिक्यूल या फिर एटम या फिर पाइल ऑफ एटम या मॉलिक्यूल मानते हैं। मतलब ये एटम या मॉलिक्यूल का क्या होता है, एक हीप होता है या फिर पाइल होता है। The unit mole was accepted in 1967 to provide a simple way of reporting a large number, the massive heap of atoms and molecule in a sample. तो जैसा कि आप देख सकते हैं एक छोटे से सैंपल में बहुत सारे मॉलिक्यूल हो सकते हैं और बहुत सारे एटम्स हो सकते हैं जिन्हें हम लोग दर्जन या ग्रॉस में तो मेज़र नहीं कर सकते हैं, इसलिए मोल का यूज़ हुआ। मोल का यूज़ करके हम लोग बहुत सारे मॉलिक्यूल को एक साथ गिन सकते हैं। तो यही वह कारण है जिसके कारण मोल को हम लोग यहाँ पर आयंस, एटम्स और मॉलिक्यूल्स को गिनने के लिए यूज़ करते हैं। अब आप देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ एग्जाम्पल है जो कि पहले भी मैंने आपको बताया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ एक प्रश्न दिया गया है, 52 ग्राम ऑफ एच ई में आपको नंबर ऑफ मोल्स निकालना है और साथ ही इतने सारे पार्टिकल्स में भी आपको एटम्स में मोल्स को निकालना है। तो चलिए हम लोग देखते हैं इसे कैसे बनाएंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया आपको कुछ करना नहीं है। सबसे पहले आपको जैसा, अ, बुक में एक्चुअली में दिया वैसे ही बनाना है, लेकिन मैं आपको एक दूसरा तरीका बता रहा हूँ। सबसे पहले आप 1 मोल एच ई लिख लें, ये आपके प्रैक्टिस के लिए है। तो एक मोल एच ई का वजन बताएं 4 ग्राम, यह आपने याद करके रखा होगा। और इसमें एच ई का कितना एटम होगा आपका 6.022 into ten to the power twenty three atoms. तो अब देखिए 1 मोल एच ई का आप वजन लिख लीजिए और 1 मोल एच ई का आप एटम्स का संख्या लिख लीजिए। तो इसे आप कोई भी प्रश्न अब कर सकते हैं आसानी से। जैसे मैं बता रहा हूं एक मोल में कितना ग्राम हो गया, 4 ग्राम, 2 मोल में 8 ग्राम, 3 मोल में 12 ग्राम, 4 मोल में 16 ग्राम। तो बताइए 13 मोल में कितना हो गया, 52 ग्राम। उल्टा करते हैं, 4 ग्राम में कितना हो गया, 1 मोल, 8 ग्राम में 2 मोल, तो 52 ग्राम में कितना हो जाएगा, 13 मोल। वही तो क्वेश्चन था। तो नंबर ऑफ मोल्स का हम लोग फॉर्मूला क्या देखे हैं, नंबर ऑफ मोल्स का हम लोगों ने फॉर्मूला देखा है गिवन मास बटा मोलर मास।
तो गिवन मास कितना है? 52 ग्राम और मोलर मास कितना है? 4 ग्राम। तो आप देखेंगे कि ये क्या हो गया? 13 ग्राम, सॉरी 13 मोल हो गया। तो इस प्रकार से आप मोल्स निकाल सकते हैं। अब फिर से आप देख सकते हैं यहाँ वन मोल में कितना सारे एटम है, 6.022। तो टू मोल में कितना हो गया? Two into six point zero two two. Three mole में कितना हो गया? Three into six point zero two two. उल्टा करेंगे तो six point zero two two में कितना मोल हो गया? वन मोल। तो इस प्रकार से आप नंबर ऑफ मोल्स को आसानी से निकाल सकते हैं। चलिए, तो अब आप देख सकते हैं आपके पास कितना मोल है, थर्टीन मोल। तो आपको एक और प्रश्न दिया गया जो मैं आपको बता रहा हूं। यहां प्रश्न देख सकते हैं 12.044 into ten to the power twenty three number of H E atom में से आपको मोल्स का संख्या बताना है, नंबर ऑफ मोल्स ही तो कैलकुलेट करना है। तो हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने देखा वन मोल एच ई है तो वह फोर ग्राम वजन है इसका, और इसमें पार्टिकल कितना है six point zero two two into ten to power twenty three atoms हैं। तो एक मोल में कितना है सिक्स पॉइंट जीरो टू टू, तो दो मोल में कितना हो गया twelve point zero four four. तो यदि twelve point zero four four है तो कितना मोल हो गया, दो मोल हो गया। बहुत आसान था, लेकिन आपको एग्जाम में जिस प्रकार से बुक में दिया गया है उसी प्रकार से पूरा डिटेल करके बनाना है, फॉर्मूला के साथ बनाना है। तो आप फॉर्मूला देख सकते हैं, नंबर ऑफ मोल्स हम लोगों ने मास के रूप में यह लिखा है, और यदि पार्टिकल दिया हो तो आप इस प्रकार से नंबर ऑफ मोल्स निकाल सकते हैं। Number of moles given number of particle और बटा क्या करेंगे, एवोगाद्रो नंबर। तो गिवन नंबर ऑफ पार्टिकल कितना था यह आपको दिया गया है, और एवोगाद्रो नंबर क्या है ये है। तो आप जब इसको डिवाइड करेंगे तो दो मोल आ जाएगा आपको। तो इस प्रकार से आप प्रश्नों को आसानी से बना सकते हैं। बहुत सारा प्रश्न मैंने आपको बताया भी है। इन न्यूमेरिकल्स को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। यह video science class nine chapter three का पार्ट फिफ्टीन है। इसके पहले मैंने मोल कॉन्सेप्ट के ऊपर कई वीडियोस बनाए हैं, तो आप उन वीडियोस को देखें, उसके बाद ही आप इस न्यूमेरिकल को सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए हम देखें कि क्या-क्या न्यूमेरिकल्स दिए हुए हैं। तो देख सकते हैं आप पहला न्यूमेरिकल क्या दिया हुआ है, calculate the mass of the following. आपको मास कैलकुलेट करना है और सबसे पहला प्रश्न है point five mole of N two gas. तो जैसे कि मैंने वर्बली आपको सिखाया किस प्रकार से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। One mole N two gas का वजन कितना हो जाएगा 28 ग्राम, क्योंकि एन का कितना वजन होता है 14 ग्राम। यहाँ वजन मैं जो बोल रहा हूँ उसका मतलब हो गया आपका मोलर मास। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर वन मोल एन टू का मोलर मास कितना हो गया आपका 28 ग्राम।
तो वर्बली आप देखिए कि वन मोल में कितना वज़न हो गया? 28 ग्राम, मोलर मास जिसको हम, हम लोग बोल रहे हैं। तो दो मोल में कितना हो गया? Two into twenty eight gram हो गया। तीन मोल में कितना हो गया? Three into twenty eight gram. Four mole में कितना हो गया? Four into twenty eight gram. तो पॉइंट फाइव मोल में क्या हो गया? Point five into twenty eight gram और यह हो गया फोर्टीन ग्राम। इस प्रकार से आप सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन एग्जाम में आपको जब भी सॉल्व करना है तो इसके लिए आपको फॉर्मूला का यूज़ करना है, बिना फॉर्मूला का आप इसे नहीं बना सकते हैं। तो इसके लिए पहले हम लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा था, नंबर ऑफ मोल्स बराबर हम लोगों ने क्या पढ़ा था? गिवन मास बटा मोलर मास। तो आप देख सकते हैं यहाँ नंबर ऑफ मोल्स निकालना है आपको, गिवन मास जो मास आपको दिया गया है और मोलर मास ये हम लोगों ने निकाला है, कैलकुलेट किया। तो नंबर ऑफ मोल्स यहाँ पर दिया गया है आपका और वह है 0.5 मोल। गिवन मास को हम लोग सिर्फ मास भी कर सकते हैं और मोलर मास आपका क्या हो गया? 28 ग्राम हो गया। तो आप देख सकते हैं फिर मास बराबर क्या होगा आपका? 0.5 पॉइंट फाइव इंटू ट्वेंटी ग्राम और यह देखेंगे कि आपका मास क्या हो जाएगा? 14 ग्राम हो जाएगा। तो इसको इस प्रकार से एग्जाम में आप बना सकते हैं, mass is equal to molar mass into number of moles. तो आप देख सकते हैं यहाँ 14 ग्राम आपका आंसर आ जाएगा। चलिए अपने दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। 0.5 मोल ऑफ एन एटम्स, तो एन एटम्स दिया है तो मान लीजिए कि one mole of N atom, इसका मास क्या हो जाएगा आपका? 14 ग्राम, क्योंकि एक एटम है तो 14 ग्राम हो जाएगा। तो हम, मैंने आपको दोनों तरफ से कन्वर्जन सिखाया, एक मोल में कितना मास हो जाएगा? 14 ग्राम, दो मोल में टू इंटू फोर्टीन, तीन मोल में थ्री इंटू फोर्टीन, चार मोल में फोर इंटू फोर्टीन। उल्टा भी कर सकते हैं, 14 ग्राम में एक मोल तो 28 ग्राम में दो मोल, सात ग्राम में आधा मोल, 3.5 ग्राम में आप देखेंगे कि 0.25 मोल, इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं। तो दोनों कन्वर्जन मैंने आपको सिखा दिए हैं। अब हम लोग अपना प्रश्न बनाएँगे तो फिर से फॉर्मूला का यूज कर सकते हैं हम लोग, क्योंकि बिना फॉर्मूला का आपको एग्जाम में प्रश्न नहीं बनाना है। तो यहाँ पर क्या प्रश्न बोला, point five mole N, N atom का मास क्या होगा। तो वन मोल का बताइए मास क्या है, चौदह ग्राम, तो पॉइंट फाइव मोल का क्या हो जाएगा आपका? सात ग्राम, ये तो बहुत आसान है। दो मोल का क्या हो जाएगा? अट्ठाईस ग्राम। पॉइंट टू फाइव मोल का क्या हो जाएगा? थ्री पॉइंट फाइव ग्राम। लेकिन यहाँ फॉर्मूला से हम लोगों को बनाना है, तो फिर से आप लिख सकते हैं number of moles is equal to molar mass, sorry given mass बटा मोलर मास। तो आप देख सकते हैं नंबर ऑफ मोल्स आपका क्या हो गया, पॉइंट फाइव मोल, गिवन मास को हम लोग मास लिख देंगे, और फिर आपका मोलर मास क्या हो गया, 14 ग्राम। तो आपका मास बराबर क्या हो जाएगा, पॉइंट फाइव इंटू फोर्टीन, तो आ जाएगा आपका सेवन ग्राम। आप देख सकते हैं आंसर भी किया गया है सेवन ग्राम।
आप देख सकते हैं यहाँ तीसरा प्रश्न 3.011 point zero one one into ten to power twenty three number of N atoms आपको दिए गए हैं तो उसका मास क्या होगा? तो फिर से हम लोग जानते ही कैसे इसको पैटर्न में लिखना है। वन मोल एन एटम है आपके पास तो उसका मास क्या हो जाएगा? 14 ग्राम हो जाएगा। और इसमें एटम्स क्या हो जाएँगे? 6.022 into ten to the power twenty three atoms. तो इसका तीनों कन्वर्जन मैंने आपको पढ़ा दिया है। एक मोल में 14 ग्राम, दो मोल में 28 ग्राम, ये मैंने बता दिया है। एक मोल एन में कितना आइटम्स हो गया? 6.022 हो गया। तो दो मोल में कितना हो गया? Two into six point zero two two हो गया। उल्टा भी कर सकते हैं, यदि 6.022 एटम्स है तो एक मोल। तो यदि two into six point zero two two into ten to the power twenty three atoms है तो कितना मोल हो गया? दो mole. Three into six point zero two two into ten to power twenty three हो गया तो कितना मोल हो गया? तीन मोल। तो मैंने आपको बताया कि यदि पार्टिकल आपको दिया गया है तो मोल्स कैसे निकालते हैं वह भी मैंने बताया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि 3.011 है 3.011 point zero one one into ten to the power twenty three तो ये कितना मोल हो जाएगा? आधा मोल। और यदि आधा मोल होगा तो वज़न कितना हो जाएगा? सात ग्राम। एक मोल का वज़न या मास बोले चौदह ग्राम है तो आधा आधा मोल का क्या हो जाएगा? सात ग्राम हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ यहाँ से यहाँ हम लोग आसानी से इस प्रश्न को बना सकते हैं। लेकिन जब भी हम लोगों को एग्जाम में बनाना है तो फॉर्मूला का यूज़ करके ही बनाना है, ये मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। तो चलिए अब इसका फॉर्मूला से हम लोग देखते हैं कि कैसे बनेगा प्रश्न। तो यहाँ पर सबसे पहला हो गया नंबर ऑफ मोल्स निकालना है आपको। तो यहाँ पर हो गया नंबर ऑफ गिवन पार्टिकल, या इस प्रकार से कह सकते हैं गिवन नंबर ऑफ पार्टिकल्स और बटा एवोगाद्रो नंबर। और आप यदि यह करेंगे तो आपको पता चल जाएगा ये आधा मोल है। और मोल्स आपको निकल गया पॉइंट फाइव मोल निकल गया, तो उसमें पार्टिकल का संख्या आप सॉरी मोल्स आपको निकल गया तो आप उसका मास भी निकाल सकते हैं। एक मोल में चौदह ग्राम तो आधा मोल में सात ग्राम। लेकिन आपको यहाँ भी इसका फॉर्मूला ही यूज़ करना है, हमेशा फॉर्मूला से ही प्रश्न को बनाएँ। तो यहाँ देख सकते हैं आप सात ग्राम आंसर भी दिया गया है। इसके बाद आपका है six point zero two two ten to the power twenty three number of N two molecule. तो फिर से वही हम लोग लिख लेंगे, one mole N two molecule है, उसका वजन बोलते हैं, मैं बार बार वजन बोलता हूँ, यहाँ पे आप मास बोलेंगे, मास क्या हो जाएगा इसका 28 ग्राम हो जाएगा। और इसमें मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स बोल रहा है तो मॉलिक्यूल क्या हो गया आपका 6.022 into ten to the power twenty three. तो ये तो बड़ा ही आसान है कि इतने मॉलिक्यूल होंगे तो एक मोल होगा, तो इतना ही मॉलिक्यूल आपको दिया है तो इसमें कितना हो गया एक मोल, और एक मोल में वजन क्या हो गया 28 ग्राम। ये तो बहुत ही आसान है, तो इसे आप बना सकते हैं।
तो आप देख सकते हैं इसका आंसर 28 ग्राम दिया भी हुआ है। इसके बाद का प्रश्न है calculate the number of particles. तो आपको नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकालने हैं। पार्टिकल में आपको एटम का संख्या भी कभी निकालने को दे सकता है और मॉलिक्यूल का संख्या भी दे सकता है। तो आप बड़ा सतर्क रहें इसमें, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें फिर इसका आंसर करें। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। 46 ग्राम ऑफ सोडियम आपको दिया गया है, तो उसमें आपको इसका पार्टिकल का संख्या निकालना है। तो हम लोग फिर से वही लिख देंगे 1 मोल Na और इसका मास क्या हो जाएगा 23 ग्राम, याद करके रखना आपको इसको। और इसमें पार्टिकल क्या हो गया 6.022 into ten to the power twenty three atoms. तो आप देख सकते हैं 23 ग्राम में कितना मोल हो गया, एक मोल। तो एक मोल में कितना पार्टिकल हो गया 6.022 जो भी है। लेकिन यदि ये 46 ग्राम है तो 46 ग्राम में कितना मोल हो गया, दो मोल। तो दो मोल में कितना हो गया two into six point zero two two into ten to the power twenty three. इतना आसान है। चलिए इसे मैं निकाल के दिखाता हूँ। तो पहले हम लोग लिखेंगे नंबर ऑफ मोल्स, फॉर्मूला आप लिख लेंगे तो ये क्या हो जाएगा 46 बाय 23 ग्राम भी लिख लेंगे तो ये हो जाएगा आपका 2 मोल्स। और 2 मोल्स में आपका पार्टिकल्स क्या हो जाएगा, 2 मोल्स में two into six point zero two two into ten to the power twenty three. तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं और या फिर आप इसको गुना करके भी लिख सकते हैं। कोशिश करें कि आप गुना करके ही लिखें। तो आप देख सकते हैं बुक में इस प्रकार से बनाया गया है। यहाँ देखिए आप twelve point zero four four into ten to the power twenty three. ये जो फार्मूला यूज़ किया गया है इतना पेचीदा फार्मूला आपको यूज़ नहीं करना। मैं सिंपल सिंपल जो फार्मूला बताया उससे आपको बनाना है, नहीं तो आप और भी कंफ्यूज हो जाएंगे। तो एक एक स्टेप वाइज इसको बनाएं और आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आप देख सकते हैं 8 ग्राम O2 molecule आपको है। तो आप देख सकते हैं फिर से हम लोग लिख लेंगे 1 मोल O2 में इसका मास क्या हो जाएगा आपको 32 ग्राम, और 1 मोल का मास हो गया 32 ग्राम और इसमें पार्टिकल क्या हो गया 6.022 into ten to the power twenty three. Molecule आपको लिखना जरूरी है, मॉलिक्यूल ऑफ O2 यहाँ तक आपको लिखना जरूरी है। तो आप देखेंगे एक मोल में क्या हो गया 32 ग्राम, तो दो मोल में क्या हो जाएगा 64 ग्राम। उल्टा कर देंगे तो 32 ग्राम में क्या हो गया एक मोल, तो 16 ग्राम में क्या हो जाएगा आधा मोल, तो 8 ग्राम में क्या हो जाएगा 0.25 मोल। तो नंबर ऑफ मोल्स निकाल लेंगे हम लोग।
गिवन मास बटा मोलर मास, तो गिवन मास आठ है और मोलर मास क्या है? थर्टी टू ग्राम वगैरह लिखना जरूरी है एग्जाम में। तो ये हो जाएगा वन बाय फोर मोल और वन बाय फोर मोल हो गया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मोल में कितना पार्टिकल है? Six point zero two two, तो वन पॉइंट फोर में कितना हो गया? वन वन बाय फोर में one by four into six point zero two two into ten to power twenty three molecule answer. तो देखते हैं हम लोग क्या आंसर दिया गया है। तो आप देख सकते हैं कैलकुलेट करने पर यह आएगा one point five one into ten to the power twenty three molecules. Next प्रश्न आप देख सकते हैं zero point one mole of carbon atoms. तो 0.1 मोल में कार्बन एटम के कितने मॉलिक्यूल होंगे? तो वन मोल में आप जानते हैं कार्बन यदि आप लेंगे तो मैं सीधा ही लिख देता हूँ six point zero two two into ten to the power twenty three यहाँ पर आपके एटम्स होंगे। तो 0.1 है तो 0.1 point one into six point zero two two into ten to the power twenty three यहाँ पर क्या हो जाएंगे, ये एटम्स हो जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको आंसर भी लिखा हुआ है 0.1 point one into six point zero two two into ten to the power twenty three और ये आंसर आप कर सकते हैं फिर। तो यह था लास्ट वीडियो, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर के साथ। धन्यवाद।